नमस्कार मैंनेहा जोशी आप देख रहे हैं The Fact India राजस्तान में विधन सबा की 199 सीटों के लिए शनिवार यानि की 25 नवंबर को शाम 5 बजे तक 68 फीजदी से अधिक मतदान हुआ है राज्य में मुख्य मुकाबला कॉंग्रिस और बीजेपी के बीच है दोनों ही दलों के नेताओं ने अपनी अपनी पार्टी को जनादेश मिलने की उम्मीद जताई है अधिकारियों के अनुसार हिंजा की छुटपुट घटनाओं को छोड़ कर शाम्तिपूर मतदान रहा है साल 2018 के विधान सबाचनाओं में राज्य में कुल मतदान फीजदी 74.06 फीजदी रहा था सत्तारूर कॉंग्रेस और मुख्य विपक्षि दल बीजेपी के नेताओं ने दिन में मीडिया से बाच्रीत में विश्वास जताया है कि उनका पार्टी को जनादेश मिलेगा मुख्य मंत्री अशोग गैलोत नहीं जोदपूर में कहा कि कॉंग्रेस के खिलाफ कोई सत्ता विरोधी लहर नहीं है और पार्टी राज्य में फिर से सरकार बनाएगी उन्होंने कहा कि ऐसा लगता है कि कोई अंडर करंट है ऐसा लग रहा है कि सरकार दोबारा बनेगी सियम अशोग गैलोत के बयान पर वसुनरा राजे का पलटवार भी रहा है वस्मुरा राजे ने जालवाड में मिडिया से सीम अशोग गैलोत के अंडर करेंट वाले बयान पर कटाक्ष करते हुए कहा कि मैं उनसे सहमत हूँ वास्तम में एक अंडर करेंट है लेकिन यह बीजेपी के बक्ष में है तीन दिसंबर को कमल यानि कि बीजेपी का चुनाव चिन खिलेगा चोधपूर में केंद्रिय मंद्री गजन सिंग शिखावत ने कहा कि बीजेपी भारी भवमत के साथ सत्ताव में आ रही है इस बार लोग कॉंग्रेस के पांच साल के साशन के दोरान महिलाओं के खिलाफ होई अपराज पेपर लीक और ब्रस्टाचार को ध्यान में रख कर वोट करेंगे इससे पहले दिन में प्रधान मंदे नरेंद्र मोधी, कॉंग्रेस अध्यक्ष मलिक आरजुन खड़के और कई अन्यनेताओं ने राजस्तान के लोगों से बड़ी संख्या में मतदान करने की अपील की ऐसी अपडेट्स के लिए बने रहें दौफेक्ट इंडिया के साथ मैं नहीं हाजूशी ताजा खवरों के लिए बिजिट करें दौफेक्ट इंडिया की वेबसाइट और डाउनोड करें दौफेक्ट इंडिया एप